स्वागत है दोस्तों आपका Dinesh Patidar photography चैनल में। और आज हम यह सीखने वाले हैं कि selfie अच्छी कैसे आती है। selfie मतलब खुद खींचूँ। हम खुद जब अपनी स्वयं की फ़ोटो खींचते हैं तो उसे बोलते हैं selfie. और selfie जब हम खींच लेते हैं उसके बाद करते क्या है दोस्तों, हम उसको इंस्टाग्राम पे भेजते हैं या फेसबुक पे भेजते हैं या अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप पे भेजते हैं। जब हम उसको भेजते हैं तो हम ये चाहते हैं कि उस पर हज़ारों लाखों लाइक आए और हम बहुत फेमस हों। पर अच्छी selfie आती कैसे है दोस्तों, आज हम यही जानने के लिए आए हैं इस यूट्यूब चैनल पे और समझते हैं कि अच्छी selfie आखिर कैसे आती है। दोस्तों selfie हम क्या समझते हैं selfie को आड़े टेढ़े फन की फनी लुक्स करके हम जब फ़ोटो निकालते हैं, जो फ़ोटो या तो दूसरे को हंसने के लिए होती है या फिर बच्चों को डराने के लिए। तो दोस्तों ऐसी फ़ोटो क्या सब पसंद करते हैं या नहीं करते? जो पसंद करते हैं हमें ऐसी selfie लेना चाहिए ताकि हम किसी को भेजें तो उसको भी पसंद आए। ऐसा नहीं कि केवल हमको पसंद आ रही वही selfie सबसे अच्छी है। तो दोस्तों ऐसी कौन सी selfie है जो सबको पसंद आने वाली है और हम जो खींचते हैं उसमें क्या गलतियां होती है, आइए हम चलते हैं उन selfie की पांच टिप्स को लेकर जिनसे हमारी selfie बहुत अच्छी होने वाली है। तो आज हमारे बीच हमारी नन्ही सी एक प्यारी सी model हैं भूमिका। हम भूमिका के साथ आज अपनी selfie की पांच टिप्स समझते हैं। भूमिका जिसको आपने पिछले वीडियो में भी देखा था, तो हम आज इसके माध्यम से सीखेंगे कि अच्छी selfie कैसे आ सकती है। सबसे पहले पहली टिप्स ये है कि मोबाइल को आप टाइमर मोड पर डाल लो। जब सेल्फ टाइमर मोड रहेगा तो हमें उसमें फ़ोटो जब खींचते हैं तो अपने एक्सप्रेशंस राइट टाइम देना और हाथ नहीं हिलेगा, इसलिए हम रेडी रहेंगे कि five four three two one zero, तो हम जैसे ही ज़ीरो होता है तो हम अच्छे से अच्छी फ़ोटो सेल्फ टाइमर मोड पे खींच सकते हैं। तो दोस्तों हमारी दूसरी टिप्स देखिए, आप, आप एक selfie लीजिए। देखिए ऐसा मुरझा हुआ चेहरा किसी को भी पसंद नहीं आएगा, केवल जो फ़ोटो खींच रहे हैं ना उसको ही पसंद आ रहा है। तो आप जब selfie लें तो अपने चेहरे पे एक स्माइल दीजिए, बोलिए स्माइल प्लीज़, और फिर एक selfie लीजिए। देखिए कितनी अच्छी selfie आती है। तो भूमिका हमने दो टिप्स सीख ली। अब तीसरी टिप्स हम सीखते हैं कि जब हम selfie लेते हैं तो कैमरा हम कैसे रखते हैं, सीधा, है ना। पर जब सीधा कैमरा रखेंगे तो हमारा फेस आएगा उसमें, पीछे इतनी सुंदर लोकेशन है, वो कैसे आएगी?
हाँ।
जब हम कहीं गए हुए हैं वहाँ इतनी सुंदर लोकेशन है तो उसको दिखाने के लिए ये तीसरी टिप्स बहुत ही ज़रूरी है, जिसमें हमारा कैमरा हॉरिजॉन्टल आड़ा रख लेना चाहिए। अब देखो पूरा पीछे से बैकग्राउंड आ रहा है आपके साथ,
हाँ।
अच्छी आई ना। तो ये होती है तीसरी टिप्स, जिसमें हम ये देख रहे हैं कि अपने साथ हम पीछे की लोकेशन भी दिखा रहे हैं।
मोबाइल से अच्छी selfie लेने की फोर्थ यानी कि चौथी टिप्स बहुत ही प्यारी टिप्स है, उससे आपकी फ़ोटो बहुत ही सुंदर दिखेगी। हम जब मोबाइल से फ़ोटो खींचते हैं तो उसका एंगल कौन सा रखते हैं, या तो ऊपर रखते हैं आसमान में तो हमारा सिर नज़र आएगा, या फिर नीचे रखते हैं। जब नीचे हम दोस्तों मोबाइल को रखते हैं इस एंगल पे तो हमारी जो चीन है, ये दाढ़ी है, ये डबल चीन हो जाती है, इसलिए वो कभी भी अच्छी फ़ोटो नहीं आएगी। हमारा प्रॉपर एंगल जो है वो आई लेवल के थोड़ा सा ऊपर रखना है। देखिए थोड़ा सा ऊपर रखिए आई लेवल से, अब अच्छी फ़ोटो आई आपकी, कितनी बढ़िया selfie आई है ना।
हाँ। अच्छी आई।
तो ये हो गया टिप्स नंबर फोर्थ। अब दोस्तों हम पांचवी और बहुत ही महत्वपूर्ण आखिरी टिप्स समझने से पहले आपको कुछ बता देना चाहते हैं कि इस जो हमारी सीरीज चल रही है मोबाइल से अच्छी photography कैसे लें, उसमें सबसे पहले आपने देखा लाइट्स का ध्यान कैसे रखना चाहिए, दूसरे में हमने देखा बैकग्राउंड कैसे ध्यान रखना चाहिए, तीसरे में हम selfie सीख रहे हैं, और उसके बाद जो हमारी बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आने वाली है वो है अलग-अलग ट्रिक्स क्या-क्या हो जिससे हमारी photos बहुत ही प्यारी आई। कुछ दूसरों से हट के फ़ोटो निकालने के लिए हमें अलग-अलग ट्रिक्स का यूज़ करना पड़ता है, तो उन ट्रिक्स के लिए हम अगली वीडियो बहुत ही जल्दी बनाकर आपके सामने पेश करने वाले हैं। आप Dinesh Patidar photography चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो दोस्तों अब सीखिए पांचवी हमारी ट्रिक्स क्या है। selfie को हम यही सोचते हैं कि बस ऐसा मोबाइल किया और अपनी फ़ोटो खींच ली तो selfie हो गई। selfie मतलब खुद के द्वारा फ़ोटो खींची हुई है, वो स्वयं की है या ग्रुप की है। जब ग्रुप हो जाता है तब भी हम मोबाइल को ऐसे सीधे ही करके फ़ोटो लेते हैं, तब सब लोग आते नहीं हैं। जब हमें ग्रुप फ़ोटो खींचना है तो हमेशा ये टिप्स का ध्यान रखें, बहुत अच्छी फ़ोटो आएगी आपकी, बहुत ही प्यारी फ़ोटो आएगी। ग्रुप में हमेशा आड़ा फ़ोटो कर लीजिए, आप मोबाइल को आड़ा कर लीजिए इस तरह से, और आप ग्रुप फ़ोटो निकालिए, देखिए कितनी प्यारी फ़ोटो आई, क्योंकि सब लोग उसमें आ जाते हैं। हमेशा इन सब टिप्स का ध्यान रखें और प्यारे प्यारे फ़ोटो लेते रहिए और मस्ती से अपने दोस्तों को भेजिए और हज़ारों लाखों लाइक आपके फ़ोटो पे आते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच, आपने इस वीडियो को अंत तक देखा और ऐसे ही हमारे वीडियो देखते रहिए। फिर से भूमिका को भी थैंक्स और आप सभी को थैंक्स।